हेलो फ्रेंड, मैं दीपक उपाध्याय स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है टेक्निकल एनालिसिस ऑफ स्टॉक्स। तो फ्रेंड आज हम यहां पे डिस्कस कर रहे हैं GSFC share का टेक्निकल एनालिसिस। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं आज के दिन एक बड़ी गिरावट हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है, लगभग लगभग सात परसेंट से ज्यादा का करेक्शन फिलहाल हमें स्टॉक में देखने को मिल रहा है। तो फ्रेंड इस गिरावट का टेक्निकली रीजन क्या है इस पर हम करेंगे चर्चा, साथ ही आपको बताएंगे फ्रेश एंट्री के लेवल, टारगेट और स्टॉप लॉस। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देखिएगा आपके सामने यहाँ पर जो चार्ट प्रेजेंट किया गया है यह वीकली कैंडलस्टिक पैटर्न चार्ट। यहाँ पर एक कैंडल एक वीक को रिप्रेजेंट कर रही है जिसे हमने यहाँ पर कर दिया हाईलाइट। अब आप देखेंगे स्टॉक नीचे की तरफ 120 से लेकर के 200 रुपए के बीच में कंसोलिडेट कर रहा है वीकली चार्ट पे। आप यहाँ पर देख सकते हैं 118, यहाँ पर देखिएगा एक सौ अठारह से स्टॉक ऊपर गया था, कहां तक, लगभग लगभग 140 तक, और फिर से सपोर्ट कहां जनरेट हुआ तो आप यहां पर देख सकते हैं एक सौ अठारह रुपए, मतलब लगभग एक सौ बीस रुपए के आसपास आने के बाद स्टॉक यहां पर सपोर्ट जनरेट करता है। फिर से स्टॉक में आती है तेजी, और ये तेजी स्टॉक को कहां लेकर के गई है तो आप देख सकते हैं लगभग लगभग दो सौ रुपए तक। ये देखिएगा लगभग लगभग दो सौ रुपए तक का हाई लगने के बाद स्टॉक में आपको फिर गिरावट देखने को मिलती है, और ये गिरावट फिर से स्टॉक को लगभग एक सौ अठारह रुपए तक गिरा देती है। और यहाँ पर हम देखते हैं फिर से सपोर्ट जनरेट होते हुए, ये देखिएगा फिर से स्टॉक के अंदर आपको यहाँ पर तेजी देखने को मिली, ये देखिए। और फिर से हम देखते हैं कंसोलिडेशन के बाद फिर गिरावट हुई, और गिरावट स्टॉक को कहाँ तक गिरा रही है, एक सौ अठारह रुपए तक। ये देखिएगा एक सौ अठारह तक आने के बाद स्टॉक में आपको फिर से तेजी देखने को मिली। यहाँ पर हम देखते हैं फिर से एक सौ अठारह पे स्टॉक आता है, फिर हल्की फुल्की हमें यहाँ पर तेजी देखने को मिलती है, ये देखिएगा। फिर हल्की फुल्की तेजी के बाद स्टॉक के अंदर आपको फिर से गिरावट देखने को मिलती है, और ये गिरावट एक बार फिर स्टॉक को एक सौ अठारह रुपये तक ले आती है। ये देखिएगा फिर से स्टॉक के अंदर आपको यहाँ पर तेजी देखने को मिली, एक हल्की तेजी के बाद स्टॉक में आपको फिर गिरावट दिखाई दी, और ये गिरावट स्टॉक को एक सौ अठारह रुपये तक लेकर के आ जाती है। ये देखिए एक सौ अठारह रुपये पे कंसिस्टेंटली हमने कई सारे सपोर्ट देखे हैं, ये देखिएगा बैक टू बैक यहाँ पर। इसके बाद स्टॉक में फिर से तेजी आई, और ये तेजी स्टॉक को लेकर के जाती है एक सौ अस्सी रुपये के ऊपर, ये देखिए। और यहाँ से हम देखते हैं कंसोलिडेशन एक सौ साठ तक स्टॉक आता है, फिर से स्टॉक लगभग एक सौ पिचहत्तर रुपये तक जाता हुआ दिखाई दिया। एक गिरावट होती है बड़ी, और यहाँ पर जो ग्रीन लाइन आपको दिखाई दे रही है ये वाली ग्रीन लाइन, ये देखिएगा इस ग्रीन लाइन की अगर बात करें तो ये है पचास दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन। यहाँ पर स्टॉक ने सपोर्ट लिया और सपोर्ट लेकर के स्टॉक में आती है तेजी, और ये तेजी फिर से स्टॉक को एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे के ऊपर लेकर के गई है। ये देखिएगा मतलब लगभग दो सौ रुपए के आसपास फिर से स्टॉक आ ही रहा था। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कैंडल यहाँ पर क्रिएट हो रहा है लास्ट वाला, इसे देखिए यहाँ पर इन्वर्टेड हैमर बनता हुआ हमें दिखाई दे रहा है वीकली चार्ट पर। यदि यहाँ से स्टॉक में गिरावट होती है तो फिर से आपको स्टॉक नीचे की तरफ एक सौ चालीस रुपए तक आता हुआ भी दिखाई दे सकता है, और इसके भी नीचे गया तो फिर से आपको एक सौ बीस रुपए तक के लेवल भी यहाँ पर देखने पड़ सकते हैं। तो फ्रेंड रिकमेंड करूंगा कि अभी आप यहाँ पर क्या करें, बाइंग को अवॉइड करें। यदि ऑलरेडी बाइंग किया हुआ है और आपकी पोजीशन यदि प्रॉफिट में है, जो भी प्रॉफिट आपको हो रहा है उसे आप यहाँ पर बुक करें। यदि आप यहाँ पर प्रॉफिट बुक नहीं कर रहे हैं और कंसिस्टेंटली यदि यहाँ पर हमें गिरावट देखने को मिली तो ये गिरावट स्टॉक को फिर से एक बार एक सौ बीस रुपए तक भी ला सकती है। तो फ्रेंड यहाँ पर अभी क्या करना है, यहाँ पर आपको वन रुपए के आसपास यदि पोजीशन प्रॉफिट में है तो प्रॉफिट बुकिंग करें और यदि होल्डिंग कंटिन्यू रखने की सोच रहे हैं तो यहाँ पर इस बात का ध्यान रखें कि कुछ डेडलाइन तो बना ही ले। एक सौ रुपए आपकी डेडलाइन होना चाहिए, 160 के नीचे स्टॉक जाएगा तो डेफिनेटली 140 बहुत जल्दी आपको देखने को मिल सकता है। इसलिए रिकमेंड करूंगा कि कोई भी फ्रेश एंट्री आपको अभी नहीं लेना है और यदि ऑलरेडी होल्ड किया है तो वहां पर भी आपको एग्जिट करने में ही अभी भलाई रहेगी। तो फ्रेंड ये था हमारा टेक्निकल व्यू gsfc share को लेकर के। इसी तरह के और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को अभी लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much for watching this video.